घलो फ्रेंड्स, वेल्कम् टू जोतीस किचन फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे मसाले वाले छोले जी हैं फ्रेंड्स, ये छोले हमारे बनेंगे छोटी वाले जो काले चने होते हैं उससे और खाने में इसका स्वाध आपको इत्ता चा लगेगा कि आप बाकी छोले का स्वाद बोल जाएंगे और इसे ही बार-बार बनाएंगे और इसे बनाना भी बहुत ही आसान होता है ये जटपट बन भी जाता है तो चलिए फ्रेंड सुरू करते हैं यहाँ पे मैंने दो बड़ी पके टमाटर लिये हैं दो बड़ी मीर्च खरिये और लसुन की कलियों को मैंने करश कर लिया है इसके साथ ही थोड़ा अध्रक और एक बड़ी साइज की प्याज को मैंने पतला काट लिया है और ये एक कटोरी छूटे को मैंने तीन से चार घंटे भीगा लिया था गुनगुने पाने में अब मैंने जू टमाटर लिया था उसे ग्राइंडिंग जार में ऐसे काट करके डाल रहे हूं क्योंकि हमें इसका पेश्ट बना लेना है तो फ्रेंड्स इसका मैंने पेश्ट बना लिया है मैं इसे अलग कटोरी में निकाल के रख दूँगी इसके बाद हमें चलना है अब गैस की तरफ तो मैंने गैस पे कुकर को गरम होने के लिए रख दिया है इसमें मैंने तीन चार लॉंक और दो तेज पत्ते इसके साथ ही थोड़ी सी डाल चेनी और एक चोटा चमट जीरा डाल के मैंने इसे अच्छे से भूना है अब हमने ज भूनेंगे तो 10-15 सिकेंड तक भूनने के बाद मैंने इसमें जो प्याज काटके रखा था वो मिला लिया है अब इसे भी हमें अच्छे से चलाते हुए एक सी डेड़ मिनिट तक भून लेना है अब हम इसमें मसाले आट करेंगे तो यहां पर मैंने आदा छोटा चमच हिं मसाले मिलाया है और इसके बाद मैंने एक छोटा चमच नमक मिलाया है अब हम इन मसालों को अच्छे से इसमें मिक्स करते हुए भूनेंगे दीमी आज पर तो लगभग 20-30 सिकेंड भूनने के बाद मैंने इसमें टमाटर का पेष्ट डला है अब इसे अच्छे से मिला लिय है मैंने तो ऐसे ही हमें इस पे गोकल का धकन रखके एक सी टेर्मनेट तक इसे पकने देना है दो मिनट बाद मैंने धकन को हटाया और फीडि से चला के अच्छे से इसमें मैंने जो चने को भीगा के रखे थे उसको मिला लिया है तो friends मैंने यहाँ पे एक कटोरी चने को मिलाया है आप अपने हिसाब से amount बढ़ा या घटा सकते हैं अब मैंने यहाँ पे डाला है एक छोटा चमच आमचूर पाउडर और इसके साथ ही कटोरी मेथिर को मैंने इसमें थोड़ा सा करस करके मिला लिया है अब हम इसे अच्छे से mix करेंगे और इसमें पानी मिलाएंगे तो यहाँ पे मैंने एक से डेड़ कप के लगभग पानी डाला है ताकि हमारे छोले अच्छे से पक जाए और gravy बने तो अब हमें इसका ढकन सेट कर लेना है तो कोकर का ढकन मैंने सेट कर दिया है अब हम 3-4 सिटी आने तक का इंतजार करेंगे फ्रेंड्स हमें गैस का फ्लेम पहले हाई रखना है जब 2-3 सिटी आ जाए तो हमें मेडियम करके एक सिटी और लगवा लेना है तो यहाँ पर हमारे कोकर ने 3-4 सिटी आने दे दी है अब हम इसको खोलेंगे यह देखे फ्रेंड्स कितना अच्छा हमारा छोला बन के तयार हुआ है यह देखे कुछ इस तरीके से इसके ग्रेवी बहुत अच्छी हुई है अब हम इसे निकाल लेंगे खाने के लिए तो यह देखे फ्रेंड्स कितना अच्छा और कितने कम्स टाइम में हमारा टेस्टी छोला बन के तयार है तो फ्रेंड्स अगर यह वीडियो आपको पसंद आया लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले